महराष्ट चुनाओं में उलेमा बोड के महा विकास अगाडी को समर्थन की शर्तों के मुद्दे पर सियासत में उफान है इससे जुड़ी बड़ी खबर आपको बता देते हैं उलेमाओं के M.B.A. को समर्थन पर सुमया का बड़ा दावा किरीट सुमया ने बड़ा दावा किया है नाना पटोले ने उलेमा बोड को चिठी लिखी ये किरीट सुमया का कहना है किरीट सुमया ने जारी की नाना पटोले की चिठी उलेमा बोड की 17 मांगों को लेकर लिखा खत नाना पटोले ने चिठ्ठी की पुष्टी नहीं की है, महराष्ट कॉंग्रेस ने किरियट सुमया के पत्र को फर्जी बताया है महराष्ट में महाविकास आणारी कॉंग्रेस की सरकार आते ही राष्टिय स्वयम स्वक्संग आरेसेस पर प्रतीबन लगेगा और इंडिया उल्मा बोर्ड महाराथ्ट ने महाराथ्ट प्रदेश कॉंग्रेस अज्यक्चर नाना पटोले के पास 17 मांगे की उसमें से एक मांगे आरेसे द्वर प्रतीबन लगाना जो कॉंग्रेस ने मान्यकी है इसी खबर पर और जादा जानकारी देने के लिए हमारे संबादाता मृत्यूंजय सीधे मुंबई से लाइब जुड़ चुके हैं मृत्यूंजय शुरूंजय ने ये दावा किया कि एक नाना पटोले का ये पत्र है जो कि उलेमय कांसल को जवाब में लिखा गया है इसमें जवाब ये लिखा गया कि आप को पूरी तरह से फेक बताया गया गलत बताया गया और ये कॉंग्रेस के तरफ से कहा गया कि जिस प्रकार से बीजेपी और महायूती जूट और फरेव फैलाती है चुनाव प्रचार के दोरान उसी प्रकार से एक जूठा पत्र लेकर ये दावा कर रही है कि M.V.A. ने उलेमा काउंसिल के 17 जो मांगे थी उसको मान लिया है तो कहीने कही सुबस से करेट सुमईया इस मुद्दे को लेकर आकरामक है उन्होंने दो मुद्दे जाहिर कि एक उलेमा काउंसिल वाला मुद्दा था और एक टाटा इंस्टिटूट का जो एक टेपर अच्छा इसे करार दिया है कॉंग्रेस ने